Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों के लिए tgt biology 2011 का पेपर लेकर के आए हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, members of which group are used in making beer, यानी किस समूह के सदस्यों का उपयोग बियर बनाने में किया जाता है। राइजोपस, एल्ब्यूगो, न्यूरोस्पोरा, यीस्ट, किसका उपयोग करेंगे? तो आंसर सही होगा इसमें डी, ईस्ट का उपयोग बियर बनाने में किया जाता है और इसका उपयोग पाव रोटी है, पिज्जा है, जलेबी है आदि बनाने में भी किया जाता है। और यह एक प्रकार का कवक है या फंजाई होता है जिसे खमीर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम की कौन सी अवस्था मनुष्य के लिए संक्रामक होती है? Which stage of Plasmodium life cycle is infective to man? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन कौन सा सही होगा? सी, स्पोरोजॉइट। स्पोरोजॉइट। आपको बता दें जो प्लाज्मोडियम है ये प्रोटोजोआ संघ का जंतु होता है और यह मलेरिया रोग उत्पन्न करता है, मलेरिया। और इस जंतु को फैलाता कौन है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में? तो मादा एनाफ्लीज मच्छर फैलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Typhlosole is earthworm is meant for. Typhlosole in earthworm is meant for. चार ऑप्शन दिए गए हैं। पूछा गया है केचुए में टिफ्लोसोल का कार्य है, क्या कार्य होता है? तो आंसर से होगा पहला, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन, यानी पाचन तथा अवशोषण, यह कार्य होता है। Increase intestine surface area for more efficient absorption of digested nutrient. Next question पर आते हैं, एक्सोलोटल लार्वा संबंधित है। एक्सोलोटल लार्वा किससे संबंधित है? यानी एक्सोलोटल लार्वा बिलोंग्स टू कुछ मछलियों से, कुछ उभयचरों से, कुछ प्रोटोकशेरुकियों से, कुछ अकशेरुकियों से। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सही होगा इसमें बी, सम एम्फीबियंस, यानी कुछ उभयचर से संबंधित है। और इनमें नियोटेनी स्टेज भी पाई जाती है, नियोटेनी स्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, branchial respiration is found in which of these animals? इनमें से किन जंतुओं में ब्रैंकियल श्वसन पाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें ऑप्शन सही होगा डी, मछली तथा इथियोफिश में ब्रैंकियल श्वसन पाया जाता है। ब्रैंकियल श्वसन है क्या? तो respiration with gills is called branchial respiration, यानी ब्रैंकियल श्वसन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, water vascular system is a feature of. जल संवहन तंत्र किसका एक लक्षण है?
आंसर सही होगा इसमें बी, एस्ट्रियास का। और एस्ट्रियास को तारामीन भी कहा जाता है, अंग्रेजी में स्टार फिश भी कहा जाता है। और इसमें लोकोमोशन अगर पूछ लिया जाता तो गमन कैसे होता है अथवा लोकोमोशन कैसे होता है? नाल पादों के द्वारा गमन होता है। और जल संवहन तंत्र इकाइनोडर्मेटा संघ का विशिष्ट लक्षण होता है, इकाइनोडर्मेटा संघ का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Synsacrum bone is the feature of. Synsacrum अस्थि किसका लक्षण है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, reptiles, limbless amphibians, flying birds, none of these. Answer सही होगा इसमें सी, फ्लाइंग बर्ड्स, यानी उड़नशील चिड़ियों का विशिष्ट लक्षण होता है। और यह अस्थि शरीर का संतुलन बनाती है। जो सिंसैक्रम अस्थि है यह शरीर का संतुलन बनाती है, मतलब यह अस्थि तेजी से उड़ रहे पक्षी, जो तेजी से उड़ते हैं पक्षी, जब भूमि पर आते हैं तो उन्हें धक्के और झटके से बचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, seed habit is observed in. बीज प्रकृति पाई जाती है किसमें? लाइकोपोडियम में, सेलेजिनेला में, राइनिया में, स्फैग्नम में, किसमें पाई जाएगी? आंसर सही होगा इसमें बी वाला, सिलेजिनेला में बीज प्रकृति पाई जाती है। और सिलेजिनेला को लघु क्लब मास भी कहा जाता है। लघु क्लब मास यह एक टेरिडोफाइट से होता है। और लाइकोपोडियम की अगर बात की जाए तो लाइकोपोडियम को क्लब मास कहा जाता है। और जो इसमें से राइनिया है, राइनिया जीवाश्म संवहनी पौधा होता है, फोसाइल वैस्कुलर प्लांट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, in bryophytes the sporophyte stage is, यानी ब्रायोफाइटा में बीजाणुद्भिद अवस्था होती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, always haploid, always diploid, mainly diploid but sometimes haploid और डिप्लॉइड। आंसर सही होगा इसमें बी, हमेशा डिप्लॉइड होता है, यानी गैमेटोफिटिक स्टेज अगुणित या हैप्लॉइड होती है, बाकी ये हमेशा डिप्लॉइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आइडेंटिफाई the true statement, यानी सत्य कथन को पहचानना है। इसमें से कौन सा सत्य कथन है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, बताना है सत्य कथन कौन सा है। आंसर होगा इसमें पहला, प्रोटोजोआ अधिकतर विषमपोषी होते हैं, ये सत्य कथन है। और प्रोटोजोआ एक कोशिकीय जंतु होते हैं और इनकी कोशिकाएं कैसी होती हैं? तो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, permanent tissue with various cells in plant is called.
स्थायी ऊतक जिनमें विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं कहलाता है, क्या कहलाएगा? तो जटिल ऊतक कहलाता है, कॉम्प्लेक्स टिश्यू कहलाता है। और जटिल ऊतक या कॉम्प्लेक्स टिश्यू दो प्रकार का होता है, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम का कार्य जड़ों द्वारा अवशोषित जल व खनिज पदार्थों को पेड़ पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाना, और फ्लोएम का कार्य पत्तियों में बना हुआ भोज्य पदार्थ जो होता है उसको पेड़ पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाना। तो इस तरह से ये हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What is the function of protostomium in earthworm? चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है केचुआ में प्रोटोस्टोमियम का मुख्य कार्य है। क्या कार्य होता है? मिट्टी खोदना, संवेदी अंग की तरह, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। आंसर सही होगा सी, ए और बी दोनों, यानी प्रोस्टोमियम का मुख्य कार्य होता है मिट्टी खोदना और संवेदी अंग की तरह भी कार्य करता है। और जो केचुआ है ये एनेलिडा संघ का प्राणी है, एनेलिडा संघ का जंतु है और यह द्विलिंगी होता है। द्विलिंगी ऐसे जंतु जिनके एक ही शरीर में नर और मादा दोनों जनन अंग पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the correct sequence of cytochrome in ETS? Correct sequence क्या है साइटोक्रोम के ETS में, यानी ETS में साइटोक्रोम का सही क्रम बताना है। तो ETS का पहले पूरा नाम जान लेते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। ETS यानी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, और इसमें आंसर सही होगा सी वाला, B, C1, C, A और A3, ये सही क्रम होता है, सही सीक्वेंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Peptide synthesis in a cell occur in, किसमें होगा? कोशिका में पेप्टाइड संश्लेषण होता है, किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट में, राइबोसोम में, केंद्रक में। आंसर सही होगा इसमें सी, राइबोसोम में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, histone octamer does not include, histone अष्टक में सम्मिलित नहीं है। क्या नहीं सम्मिलित है? तो H1 सम्मिलित नहीं है। आपको बता दें कि हिस्टोन अष्टक छोटी धनावेशित क्षारीय प्रोटीन्स होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of Barr's bodies in Klinefelter syndrome is, Klinefelter syndrome में बार काय की संख्या होती है, कितनी होगी? आंसर सही होगा पहला, एक होती है। और यह सिंड्रोम नपुंसक होता है, नपुंसक। और इसमें होता क्या है? इसमें लिंग गुणसूत्र 2 के बजाय 3 हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
Mutations are mainly.
उत्परिवर्तन अधिकतर होते हैं harmful, beneficial, recessive, dominant. Answer सही होगा इसमें सी, उत्परिवर्तन अधिकतर अप्रभावी होते हैं, लेकिन आपको बता दें कि कभी कभी ये हानिकारक या प्रभावी भी हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, inheritance of acquired characters was the main point of. चार ऑप्शन दिए गए हैं, डार्विन का सिद्धांत, HD bridge का सिद्धांत, लैमार्क का सिद्धांत, वेलेश का सिद्धांत। उपार्जित लक्षणों की वंशागति किसके सिद्धांत का मुख्य बिंदु था, ये बताना है। आंसर सही होगा सी, लैमार्क के सिद्धांत का मुख्य बिंदु था, लैमार्क के सिद्धांत का। आपको बता दें कि लैमार्कवाद, डार्विनवाद, उत्परिवर्तनवाद, इन सब पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंडल के द्विसंकर क्रॉस में कितने प्रकार के जीन प्रारूप तथा लक्षण प्रारूप होंगे? In Mendelian dihybrid cross, how many types of genotype and phenotype will be present? Answer सही होगा इसमें बी, क्रमशः 9 तथा 4 होंगे। 9 और 4। आपको बता दें कि di hybrid cross, mono hybrid cross, इन पर चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for ABO blood group how many genotype are possible in human population? ABO रक्त समूह के लिए मानव समष्टि में कुल कितने जीन प्रारूप संभव हैं? आंसर सही होगा इसमें सी, 6 जीन प्रारूप संभव हैं। और ये जीन प्रारूप कौन कौन से होते हैं? तो AA, AO, BB, BO, AB और OO। Next question पर आते हैं, which base of a codon is called wobble base? यानी एक कोडान का कौन सा क्षार वोबेल क्षार कहलाता है? First, second, third, none of this. Answer सही होगा इसमें सी, थर्ड यानी तृतीय। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Meselson and Stahl used which radio isotopes for their experiments? Answer इसमें सही होगा पहला N15। Next question है, if an RNA molecules contains 15% adenine then amount of cytosine will be 15%, 30%, 35% can not be calculated. यदि किसी RNA में 15% एडेनिन है तो साइटोसिन की मात्रा कितनी होगी पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पर RNA की बात की गई है और चारगैफ के नियम के अनुसार एडेनिन हमेशा थायमीन के बराबर होता है और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन के बराबर होता है। तो ये जो एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थायमीन ये किसमें पाए जाते हैं? DNA में पाए जाते हैं मुख्य रूप से। लेकिन जो RNA होता है, आरएनए में थायमीन की जगह पर यूरेसिल पाया जाता है, इसलिए ये सही नहीं होगा, यानी कि ज्ञात नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, soilless culture of plant is called. पौधों का मृदा विहीन संवर्धन कहलाता है, क्या कहलाएगा? आंसर सही होगा इसमें सी, हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। मृदा विहीन यानी मिट्टी ना होना, ऐसे पौधे उग जाएं तो उसे हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, creatine phosphate is found in. Creatine phosphate epithelium tissue, neural tissue, muscular tissue, bone marrow. Answer सही होगा इसमें सी, मस्कुलर टिश्यू या पेशी ऊतक में क्रिएटिन फास्फेट मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 litre of blood carries how much oxygen to body tissue. 1 litre रक्त के द्वारा कितनी O2 ऊतकों तक पहुंचाई जाती है? आंसर सही होगा इसमें 200 ml या 200 मिलीलीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, trophic levels in a food chain show. खाद्य श्रृंखला में पोषक स्तर दर्शाते हैं, क्या स्तर दर्शाते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें पहला फंक्शनल लेवल दर्शाते हैं, क्रियात्मक स्तर को दर्शाते हैं। फूड चेन और फूड वेब, इन दोनों पर वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Glossina palpalis is the zoological name of. चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया ग्लोसिना पल्पेलिस किसका जंतु वैज्ञानिक नाम है? तो सीसी मक्खी का जंतु वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, pycnoxylic wood is found in Cycas, Pinus, banyan trees और सोरिया रोबस्ता। आंसर सही होगा इसमें बी पाइनस, यानी पिक्नोजाइलिक कास्ट पाइनस में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, bath sponge is. Bath sponge कौन सा है इसमें से ये छांटना है, तो आंसर इसमें सही होगा यूस्पंजिया। यूस्पंजिया बाथ स्पंज कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gossypium belongs to family. Gossypium किस फैमिली से बिलोंग करता है, किस कुल से संबंधित है? तो आपको पहले बता दें कि गॉसिपियम को कपास कहा जाता है, कपास अथवा अंग्रेजी में कहें तो कॉटन कहते हैं, और कपास अथवा गॉसिपियम मालवेशी कुल से संबंधित है, यानी आंसर सही होगा इसमें बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these disease is not bacterial. इनमें से कौन सी बीमारी बैक्टीरिया जन्य नहीं है? आंसर सही होगा इसमें सी, पोलियो बैक्टीरिया जन्य नहीं है, क्योंकि ये वायरस से होने वाली बीमारी होती है, विषाणु जन्य बीमारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, metagenesis is observed in of class, यानी मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलती है?
ऑप्शन सही होगा इसमें पहला हाइड्रोजोआ में देखने को मिलती है। हाइड्रोजोआ में आपको बता दें कि सीलेंट्रेटा संघ के कुछ जंतुओं में सेक्सुअल और एसेक्सुअल स्टेज का लाइफ साइकिल में पीढ़ी एकांतरण होता है या अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, उसे ही मेटाजेनेसिस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is not a characteristic feature of mammal. Next question है, Sphenodon a living fossil belongs to. Sphenodon जो कि एक जीवित जीवाश्म है किस समूह से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन सही होगा इसमें पहला वाला रिंकोसिफेलिया से संबंधित है, रिंकोसिफेलिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following rRNA is not found in eukaryotic cell cytoplasm. निम्नांकित में से कौन सा rRNA एक सकेंद्रीय कोशिका के कोशिका द्रव्य में नहीं पाया जाता है? आंसर सही होगा इसमें सी 16S, S for Svedberg, यानी स्वेडबर्ग यूनिट होती है जो एस लिखा होता है। ऐसे ही आपने 70S लिखा देखा होगा और 80S लिखा देखा होगा। इन सब के बारे में जानकारी चाहते हैं तो चैनल में राइबोसोम पर वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the type of linkage found in carbohydrate is. Carbohydrate में पाया जाने वाले बंधों का प्रकार है। आंसर सही होगा इसमें D glycosidic, glycosidic. Next question है, a virus contains DNA only, RNA only, protein only, protein and nucleic acid. Answer कौन सा सही होगा? एक विषाणु या वायरस में पाया जाता है, क्या पाया जाएगा? प्रोटीन तथा न्यूक्लिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following scientist worked on Oenothera lamarckiana, यानी निम्नांकित में से किस वैज्ञानिक ने ऑइनोथेरा लैमार्कियाना पर कार्य किया था? आंसर सही होगा सी HD bridge ने किया था। ऑइनोथेरा लैमार्कियाना यानी कि संध्या प्रिमरोज पौधे पर किस वैज्ञानिक ने कार्य किया था? तो HD bridge ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मियोसिस अकर्स इन, यानी अर्धसूत्री विभाजन पाया जाता है सभी कायिक कोशिकाओं में, सभी जनन कोशिकाओं में, युग्मकों में, शुक्राणुओं में। तो हम सभी लोग जानते हैं meiosis occurs in all germ cells, यानी सभी जनन कोशिकाओं में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following cells never undergoes S phase of cell cycle. निम्नांकित में से कौन सी कोशिकाएं कभी भी एस प्रावस्था में प्रवेश नहीं करती? आंसर सही होगा इसमें पहला मनुष्य की तंत्रिका कोशिकाएं, और मनुष्य में तंत्रिका कोशिकाएं भ्रूणीय अवस्था के बाद कभी विकसित नहीं होती हैं, इसी को कहा गया है कि इस प्रवस्था में प्रवेश नहीं करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mycoplasma belongs to which kingdom? Mycoplasma किस जगत से संबंधित है? आंसर सही होगा इसमें पहला, मोनेरा जगत से संबंधित है, मोनेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, asexual reproduction by conidia occur in. Conidia द्वारा अलैंगिक जनन पाया जाता है किसमें? तो आंसर सही होगा इसमें सी, पेनिसिलियम में पाया जाता है, पेनिसिलियम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sexual reproduction is absent in. चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है लैंगिक जनन अनुपस्थित होता है किसमें? आंसर सही होगा इसमें सी, ड्यूटेरोमाइसिटीज में। ड्यूटेरियोमाइसिटीज में लैंगिक जनन अनुपस्थित होता है, नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the genetic codon for formylated methionine in a bacterium is. Answer इसमें कौन सा सही होगा? पूछा गया है ये जीवाणु में फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन के लिए आनुवंशिक कूट होता है, AUG होता है, बी वाला ऑप्शन सही होगा। और यह आरंभिक कोडान होता है, आरंभिक इनिशियल कोडान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, peptidoglycan is present in. Peptidoglycan उपस्थित होता है किसमें? आंसर सही होगा C, cell wall of many bacteria. बहुत से जीवाणुओं की कोशिका भित्ति में पेप्टाइडोग्लाइकन उपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the electron acceptor in non cyclic photo phosphorylation is. Answer सही होगा इसमें कौन सा? इसमें सही होगा बी वाला, NADP+, NAD+, यानी अचक्रीय प्रकाश में अपक्रिया या फोटोफॉस्फोरिलेशन में इलेक्ट्रॉन ग्राही NADP+ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many ATP can be formed from one acetyl coenzyme in Krebs cycle? Krebs चक्र में एक एसिटिल कोएंजाइम ए से कुल कितने ATP बनते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें सी, 12 ATP अणु बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which hormone can cause closures of stomata? कौन सा हार्मोन रंध्रों को बंद कर सकता है? आंसर सही होगा इसमें पहला ABA जो होता है ये रंध्रों को बंद कर सकता है, और ABA को एब्सिसिक एसिड कहा जाता है। इसका पूरा नाम क्या है? एब्सिसिक एसिड होता है और वाष्पोत्सर्जन को कंट्रोल भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at which place digestion of glucose start? Glucose का पाचन किस जगह से प्रारंभ होता है? मुख गुहा, आमाशय, छोटी आंत्र, इनमें से कोई नहीं। आंसर सही होगा इसमें डी, नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the time gap between two heart sound? हृदय की दोनों आवाजों के मध्य कितना समय अंतराल होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। आंसर सही होगा इसमें सी, 0.3 सेकेंड का समय अंतराल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, total number of bones in human skull is. मनुष्य के कपाल में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? आंसर सही होगा इसमें सी, 29 होती है, जिसमें से 8 मस्तिष्क का खोल बनाती हैं, 6 हड्डियां दोनों कानों में मिलाकर 3-3 होती हैं और 14 हड्डियां चेहरे में होती हैं और एक हड्डी दाढ़ी की हाइवॉइड हड्डी मिलाकर के 29 हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, histamine is released from. Histamine का स्रावण होता है किससे? आंसर सही होगा इसमें सी, बेसोफिल तथा मास्ट कोशिका से स्रावण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the function of yellow bone marrow is. Yellow bone marrow is, पीत अस्थि मज्जा का कार्य बताना है। तो आंसर सही होगा इसमें डी, वसा संग्रहण। आपको बता दें कि अस्थि मज्जा अथवा बोन मैरो दो प्रकार की होती हैं, एक पीत अस्थि मज्जा, दूसरी लाल अस्थि मज्जा। तो पीत अस्थि मज्जा है इसमें वसा का संग्रहण होता है और जो लाल अस्थि मज्जा है इसमें लाल रुधिराणुओं का निर्माण होता है, आरबीसी का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the inner most layer of skin epidermis is. त्वचा में एपिडर्मिस की सबसे आंतरिक सतह है कौन सी होगी? आंसर सही होगा इसमें B, stratum Malpighi, stratum Malpighi. Next question है, Tornaria is the larva of. Tornaria किसका लार्वा है? Starfish, Balanoglossus, cuttlefish, Holothuria. Answer सही होगा इसमें बी, बैलेनोग्लॉसस का लार्वा होता है। और जो बैलेनोग्लॉसस है ये हेमिकार्डेटा का जंतु होता है और कशेरुकी व अकशेरुकी के बीच की कड़ी है, कशेरुकी और अकशेरुकी के बीच की कड़ी कहा जाता है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a class of protozoa that contains only endoparasites. Protozoa का एक वर्ग जिसमें केवल आंतरिक परजीवी सम्मिलित हैं। आंसर सही होगा इसमें कौन सा?
आंसर सही होगा इसमें सी, स्पोरोजोआ, यानी स्पोरोजेनेसिस इसमें होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, flame cells are concerned with, ज्वाला कोशिकाएं संबंधित हैं किससे? आंसर सही होगा सी, उत्सर्जन से संबंधित होती हैं ज्वाला कोशिकाएं, या एक्सक्रीशन से संबंधित होती हैं। और ज्वाला कोशिकाएं किस संघ में पाई जाती हैं, किस संघ के जंतुओं में? तो संघ प्लेटीहेलमिन्थीस के जंतुओं की प्रमुख विशेषता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sexual dimorphism is clearly seen in, लैंगिक द्विरूपता स्पष्ट दिखाई देती है किसमें? केचुआ में, जोंक में, एस्केरिस में, टीनिया में। आंसर सही होगा सी, एस्केरिस में लैंगिक द्विरूपता दिखाई देती है, सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म दिखाई देती है। कैसे? क्योंकि वो अलग अलग होते हैं और बाकी जो जीव हैं इसमें सब दोनों एक ही शरीर में पाए जाते हैं, दोनों अंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, peripatus is a connecting link between, peripatus का एक संयोजन कड़ी किन के मध्य है? आंसर सही होगा इसमें सी, एनलिडा एवं आर्थ्रोपोडा के मध्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which plant has largest ovule, किस पौधे का ओव्यूल सबसे बड़ा होता है? तो साइकस, साइकस का ओव्यूल सबसे बड़ा, लार्जेस्ट एक साइकस में, पौधों में सबसे बड़ा अंडा साइकस में, लार्जेस्ट स्पर्म की अगर बात की जाए तो साइकस में, और largest size of male gametes की बात की जाए तो साइकस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, secondary growth is absent in, द्वितीयक वृद्धि अनुपस्थित होती है किसमें? तो एक बीजपत्री तने में, मोनोकॉट स्टेम में द्वितीयक वृद्धि अनुपस्थित होती है, नहीं होती है। अगर आप लोग एक बीजपत्री क्या है, द्विबीजपत्री क्या है जानना चाहते हैं तो चैनल से वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, locomotion by parapodia is observed in, parapodia द्वारा गमन पाया जाता है किसमें पाया जाता है? तो कुछ एनिलिडा जंतुओं में, कुछ कहा गया है यहाँ पर, और पैरापोडिया में सीटी अधिक होते हैं, और ये होता किसमें है? जैसे नेरीस में पैरापोडिया के द्वारा गमन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, stroke volume in a healthy adult man is, answer सही होगा इसमें डी वाला 70 ml, यानी एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य में स्ट्रोक आयतन 70 ml होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is false for arteries, answer सही होगा इसमें बी, कपाट पाए जाते हैं। पूछा गया है निम्न में से धमनियों के बारे में क्या असत्य है?
तो आंसर कौन सा इसमें? कपाट पाए जाते हैं। ये असत्य है क्योंकि धमनियों में कपाट नहीं पाए जाते हैं, सिराओं में कपाट होते हैं ताकि ब्लड वापस न जाए, और धमनियों में कोई भी कपाट नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of cranial nerves in amniotes is. Amniota में पाई जाने वाली कपाल तंत्रिकाओं की संख्या है कितनी होती है? 12 जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती हैं, 12 यानी 12 पेयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Corpus callosum connects, corpus callosum जोड़ता है दोनों प्रमस्तिष्क गोलार्धों को, टू सेरिब्रल हेमिस्फेयर्स को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of uriniferous tubules in man are about. मनुष्य में मूत्रवाही नलिकाओं की संख्या है लगभग कितनी? तो 1 मिलियन, पहला ऑप्शन सही होगा 1 मिलियन। आपको बहुत जगह पर 2.4 मिलियन भी लिखा मिल जाएगा। आपको बता दें कि मूत्रवाही नलिकाओं को नेफ्रांस भी कहा जाता है, नेफ्रांस या वृक्काणु भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, testosterone is secreted from. Testosterone का स्रावण होता है किससे? तो लीडिंग कोशिकाओं से होता है। और टेस्टोस्टेरोन नर हार्मोन होता है, नर हार्मोन। और कहाँ से स्रावण होता है? लीडिंग कोशिकाओं से। लीडिंग कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? तो वृषण में पाई जाती हैं, टेस्टिस में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, exophthalmic goitre occurs due to, यानी एक्सोथैल्मिक गोइटर किससे होता है? तो आंसर सही होगा इसमें BT4 के अतिस्रावण से होता है, यानी टेट्राआइडोथायरोनिन के अतिस्रावण से होता है, या थायरॉक्सिन के अतिस्रावण से एक्सोथैल्मिक गोइटर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the grass family cotyledons are called. घास परिवार में बीजपत्र कहलाता है, तो क्या कहलाएगा? घास परिवार में बीजपत्र स्क्यूटेलम कहलाता है। और घास परिवार का मतलब है ग्रेमिनी कुल, और ग्रेमिनी कुल को पोएसी कुल के नाम से भी जाना जाता है या घास कुल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fruit production without fertilization is called. बिना निषेचन के फल निर्माण कहलाता है। अनिषेक जनन, अनिषेक फलन, अपयुग्मन, असंग जनन। तो इन सभी पर जो चारों ऑप्शन मैंने बताए हैं, चारों ऑप्शन पर अलग अलग वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के समझ सकते हैं, देख सकते हैं। तो इसका आंसर सही होगा बी, अनिषेक फलन यानी पार्थिनोकार्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Syngamy in algae occurs in. शैवालों में सिनगैमी कहाँ पाई जाती है? तो इन ए वाटर, जल में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these methods can be used for the transfer of zygote और अर्ली एम्ब्रियो इनटू फैलोपियन ट्यूब। इनमें से किस विधि के द्वारा जाइगोट अथवा प्रारंभिक भ्रूण में फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित किया जा सकता है? आंसर सही होगा इसमें सी, ZIFT के द्वारा, जिफ्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश कीटों में लिंग निर्धारण का प्रकार है। In majority of the insects the sex determination type is. Answer सही होगा इसमें से पहला X0 प्रकार का, X0। Next question है, a diploid organism is heterologous for 4 loci the types of gametes it will produced. एक द्विगुणित जीव जो 4 लोकस के लिए विषम युग्मन है, कितने प्रकार के युग्मक उत्पन्न करेगा? आंसर सही होगा इसमें 16, सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first restriction endonuclease enzyme was. पहला रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम था, तो आंसर सही होगा इसमें पहला हिंद सेकेंड था, हिंद सेकेंड। और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम यानी आणविक कैंची के बारे में मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, देख सकते हैं, समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, inducer in lac operon is. Lac operon में प्रेरक होता है, तो लैक्टोज प्रेरक होता है, लैक्टोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of BP in genome of 5x174 virus. तो 5x174 विषाणु के जीनोम में बीपी की संख्या कितनी होती है? आंसर सही होगा 5386 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to HGP approximate number of genes in a human cell is. HGP के अनुसार मनुष्य कोशिका में जीन की संख्या लगभग कितनी होगी? HGP यानी ह्यूमन जीनोमिक प्रोजेक्ट के अनुसार। आंसर सही होगा इसमें सी, 30,000 से 32,000 के बीच में होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of this is not a Mendelian disorder. इनमें से कौन सी मेंडेलियन बीमारी नहीं है? Haemophilia, cystic fibrosis, cri du chat syndrome, sickle कोशिका अरक्तता। आंसर सही होगा इसमें सी, क्राइडोचैट सिंड्रोम। ये जो है ये मेंडेलियन बीमारी नहीं है। बाकी जो तीनों बचे हुए हैं मेंडेलियन बीमारी हैं। और जो क्राइडोचैट सिंड्रोम है ये क्रोमोसोम की संख्या में कमी अथवा विलोपन के कारण हो जाता है और इसे मियाओ सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है। इस सिंड्रोम पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, जाकर देख सकते हैं और सभी सिंड्रोम पर अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, gynaecomastia stage can be observed in. Gynaecomastia अवस्था दिख सकती है किसमें? तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में दिख सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, limbs of whale, bat, tiger and man are example of. Whale, चमगादड़, चीता तथा मनुष्य के अग्रपाद उदाहरण हैं। किसके? समजात अंगों के उदाहरण होते हैं, होमोलॉगस आर्गन के उदाहरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, highly degenerated gametophytic stage in seen in.
सर्वाधिक हासित या ह्रासित युग्मोद्भिद अवस्था दिखाई देती है किसमें? आंसर सही होगा डी, एंजियोस्पर्म में दिखाई देती है। और जो ब्रायोफाइटा है, ब्रायोफाइटा में युग्मकोद्भिद मुख्य पौधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is odd regarding the conversion of axillary bud into tendril. कक्षस्थ कलिका के प्रतान में रूपांतरण के संदर्भ में विषम का चयन करें। आंसर सही होगा इसमें डी, बोगनविलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the leaflets are attached at the tip of the pistil that leaf is called. तो आंसर सही होगा इसमें बी, हस्ताकार संयुक्त पत्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, colchicine which is a mitotic poison can be obtained from. Colchicine जो कि माइटोटिक विष है प्राप्त हो सकती है किससे? Brassicaceae, Fabaceae, Solanaceae, Liliaceae. Answer सही होगा डी, लिलिएसी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the cell of secondary cortex are. द्वितीयक बलकुट की कोशिकाएं होती हैं, कैसी होती हैं? पैरेन्काइमेटस होती हैं, मृदुतकीय होती हैं, मृदुतकीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, impervious nature of cork for water is due to deposition of which chemical. Answer सही होगा इसमें कौन सा पूछा गया है? कार्क की जल के लिए अपारगम्य प्रकृति निम्न में से किसके निक्षेपण के कारण होती है? आंसर होगा इसमें बी, सुबेरिन के, सुबेरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which animal tissue is associated with diffusion and filtration. कौन सा जंतु ऊतक विसरण और निस्यंदन से संबंधित है? आंसर सही होगा इसमें कौन सा? पहला, सरल सल की उपकला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an adult healthy man contains, फिर खाली स्थान है, ग्राम पर 100 ml haemoglobin in blood. एक स्वस्थ व्यक्ति या वयस्क व्यक्ति में लगभग में कितने ग्राम पर ml haemoglobin रक्त में होता है? तो 13 से 15 ग्राम, आप 15 ग्राम या 14 ग्राम पर ml मान सकते हैं, ये लगभग में है 13 से 15 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, inner mitochondrial membrane forms fold these are called. आंतरिक सूत्र कणिका कला वलन बनाती है, ये कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? क्रिस्टी कहलाते हैं, क्रिस्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the place of formation of glycolipid and glycoprotein in cell is. कोशिका में ग्लाइकोलिपिड तथा ग्लाइकोप्रोटीन बनने का स्थल है, कहाँ पर बनती है? तो गोल्जी बॉडी यानी गोल्जी काय में बनती है, और गोल्जी काय की खोज कैमिलो गोल्जी ने की थी, इन्हीं के नाम पर इसे गोल्जी काय कहा जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following scientist give final touch to cell theory.
निम्न में से किस वैज्ञानिक ने कोशिका सिद्धांत को अंतिम रूप दिया था? आंसर सही होगा इसमें सी, रुडोल्फ बिरको ने। रुडोल्फ बिरको ने। आपको बता दें जो पहला वाला ऑप्शन है स्लाइडेन तथा स्वान, इन्होंने कोशिका सिद्धांत प्रस्तुत किया था और अंतिम रूप किसने दिया? तो रुडोल्फ बिरको ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, nucleolus is the place for synthesis of. केंद्रिका किसके संश्लेषण का स्थल है पूछा गया है। तो आंसर सही होगा इसमें rRNA के संश्लेषण का स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोमेटिन कंटेन्स, क्रोमेटिन में उपस्थित होता है, क्या उपस्थित होता है? आंसर सही होगा सी, DNA तथा हिस्टोन उपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following viruses the flow of information is opposite, example RNA to DNA. इन निम्न में से किस विषाणु में सूचना प्रवाह उल्टा अर्थात आरएनए से डीएनए की तरफ होता है? आंसर सही होगा इसमें बी, HIV। और HIV एक तरीके का रेट्रोवायरस होता है, रेट्रोवायरस। और HIV का पूरा नाम ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस होता है। और HIV से एड्स नामक बीमारी होती है, एड्स जो प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर करती है, और एड्स का पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following enzymes in Griffith experiment does not affect transformation. Answer इसमें कौन सा सही होगा? पूछा गया निम्न में से कौन सा एंजाइम ग्रिफिथ प्रयोग में रूपांतरण को प्रभावित नहीं करता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if in an amino acid NH2 and COOH group are attached to same carbon, the type of amino acid is. यदि किसी अमीनो अम्ल में NH2 तथा COOH समूह एक ही कार्बन से जुड़े हों तो ऐसे अमीनो अम्ल को कहेंगे, क्या कहेंगे? सोचिए और बताइए। अल्फा AA कहेंगे, अल्फा AA। Next question है, which part of gene is not available in mature mRNA। परिपक्व mRNA में जीन का कौन सा भाग उपलब्ध नहीं होता है? आंसर सही होगा इसमें से बी, इंट्रॉन भाग उपलब्ध नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, in which stage of mitotic cell division chromosome lose their identity. सूत्रीय विभाजन की किस प्रावस्था में गुणसूत्र अपनी पहचान खो देते हैं? आंसर सही होगा डी, टीलोफेज प्रावस्था में गुणसूत्र अपनी पहचान खो देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, chromosomal karyotype is prepared at which of the these phase.
आंसर सही होगा इसमें बी मेटाफेज। यानी पूछा गया था गुणसूत्रों का कैरियोटाइप किस प्रावस्था में तैयार किया जा सकता है, तैयार किया जाता है, तो आंसर इसमें क्या होगा बी मेटाफेज। आपको बता दें कि बनीडेन व बाबेरी ने बताया था कि प्रत्येक जीव जाति में अन्य जातियों के गुणसूत्र समूहों से भिन्न अपना गुणसूत्र समूह होता है जिसे कैरियोटाइप कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following bacteria oxidize ammonia into nitrate. निम्न में से कौन सा जीवाणु अमोनिया को नाइट्राइट में परिवर्तित करता है? नाइट्रोकोकस, नाइट्रोबैक्टर, ए तथा बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। आंसर सही होगा इसमें पहला नाइट्रोकोकस अमोनिया को नाइट्राइट में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following elements is for rubisco. Answer इसमें कौन सा सही होगा? निम्न में से कौन सा तत्व रुबिस्को का कोफैक्टर है? आंसर सही होगा Mg अथवा मैग्नीशियम। यानी रुबिस्को संसार में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला प्रोटीन है या कह लीजिए कि एंजाइम है और क्लोरोफिल का इंपॉर्टेंट घटक है। जो मैग्नीशियम होता है, मैग्नीशियम क्लोरोफिल का इंपॉर्टेंट घटक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, during the Z scheme of photosynthesis electron of which of these reduce NADP+। प्रकाश संश्लेषण की जेड स्कीम में निम्न में से किसके इलेक्ट्रॉन NADP+ को अपचयित करते हैं? तो फोटोसिस्टम फर्स्ट यानी PS first को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CO2 acceptor is C4 cycle is, C4 चक्र में CO2 ग्राही कौन है? आंसर सही होगा बी PEP यानी फास्फोइनॉल पायरुविक, फास्फोइनॉल पायरुविक। आपको बताते चलें कि हैच व स्लैग चक्र C4 पौधों में चलता है, C4। Next question है, in a yeast cell one glucose molecule produced a net ATP। एक ईस्ट कोशिका में एक ग्लूकोज अणु कितने ATP उत्पन्न करता है? आंसर सही होगा 2 ATP अणु। यानी yeast cell acts upon glucose molecule under anaerobic condition yield alcohol as an product. The process is called fermentation. Next question है, final acceptor of electrons in aerobic respiration. वायवीय श्वसन में इलेक्ट्रॉन का अंतिम ग्राही है। आंसर सही होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which plant structure a negative pressure potential is observed. Answer सही होगा बी स्तंभ जाइलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा खनिज रक्षक कोशिका में जल विभव का नियंत्रण करता है? आंसर सही होगा सी Potassium ion. Next question है, गहरे सामुद्रिक पानी में ऊर्जा का मुख्य स्रोत हो सकता है, तो हाइड्रोथर्मल वेंट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपेंथिस खासियाना है, क्या है? प्राथमिक मांसाहारी तथा प्राथमिक उत्पादक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शैवाल समुद्री पानी में बहुत गहराई में मिल सकता है? तो लाल शैवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि RQ का मान 0.7 है तो श्वसन आधारी पदार्थ होगा, क्या होगा? वसा होगा या फैट्स होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसका पाचन मुख गुहा में नहीं होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, इन सभी का पाचन मुख गुहा में नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोराइड शिफ्ट संबंधित है, chloride shift is related with किससे? रक्त में CO2 परिवहन से या CO2 transport in blood से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिका में वसीय अम्ल के ऑक्सीकरण की मुख्य विधि है। आंसर सही होगा इसमें सी, बीटा ऑक्सीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य शरीर में हमें अप्रुवीय न्यूरॉन कहाँ देखने को मिलते हैं? आंसर होगा पहला, रेटिना की एमेक्राइन कोशिकाओं पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेग संचरण के दौरान एक्सान कला का विध्रुवण किस कारण होता है? तो आंसर सही होगा सी, Na+ के अंदर जाने के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक कर्ण में अर्धचक्रीय नलिकाएं संबंधित हैं, तो शरीर संतुलन से संबंधित हैं, बॉडी बैलेंसिंग से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वस्थ मनुष्य में हृदय चक्र की अवधि होती है। स्वस्थ मनुष्य है तो हृदय चक्र की अवधि 0.8 सेकेंड होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल तथा सोडियम आयन का पुनर्शोषण एक साथ होता है, किसमें? PCT या DCT में? आंसर सही होगा इसमें बी, PCT। कहीं कहीं आपको DCT भी मिलेगा, जो सही हो देख लीजिएगा इसको। तो PCT यानी समीपस्थ कुंडलित नलिका या प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है और ये एक नेफ्रॉन का भाग होता है, चाहे वो PCT हो चाहे DCT हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्रोमियन प्रवर्ध भाग है किसका? सी, स्कैपुला अस्थि का भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई है, तो सार्कोमियर पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई होती है। और अंतिम प्रश्न है, 5 जगत विभाजन के अनुसार प्रोटोजोआ को किस में रखा गया है? तो प्रोटोजोआ को प्रोटिस्टा के अंतर्गत रखा गया है। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।